नेक्स्ट हमारे पास क्या आता है कि P minus three S minus two and C L minus क्या है टीचर्स ये? सी एल माइनस मतलब क्लोराइड है। The increasing order of size is अब देखूँ मैं तो P माइनस थ्री है देन S माइनस टू है then C L minus है। अगर मैं इनमें इलेक्ट्रॉन निकालूं तो फॉस्फोरस के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? फिफ्टीन थ्री इलेक्ट्रॉन एड किए तो कितने हो गए? एटीन सल्फ़र के पास कितने होते हैं? सिक्सटीन टू इलेक्ट्रॉन एड किए तो कितने हो गए? एटीन क्लोरीन के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? सेवनटीन एक और इलेक्ट्रॉन एड किया तो कितने हो गए? एटीन तो ये आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज है और आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज में जो रेडियस होती है, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके? नेगेटिव चार्ज के। किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है? नेगेटिव चार्ज के। तो देखिए यहाँ पर नेगेटिव चार्ज किसके पास ज़्यादा है? फॉस्फोरस के पास ज़्यादा है किसके कंपैरिजन में? सल्फ़र के कंपैरिजन में और सल्फ़र के पास ज़्यादा है किसके कंपैरिजन में? क्लोरीन के कंपैरिजन में। तो बहुत इजी क्वेश्चन है, बच्चा बिल्कुल भी इसमें कंफ्यूज नहीं हो सकता। तो P minus three S minus two और सी एल माइनस इसमें करेक्ट ऑर्डर हमारा हो जाएगा। क्लियर है सभी लोगों को? तो आई होप ये क्वेश्चन जो है इजी क्वेश्चन कि आप बच्चों को अच्छे से एक्सप्लेन कर पाएँगे।